दोस्तों नमस्कार। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel all VGFX पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि pin to start क्या होता है Windows 10 में। Windows 10 में pin to start का को कैसे हम काम करते हैं इस पर और कैसे शॉर्टकट किसी सॉफ्टवेयर का आइकॉन बनाते हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये हमारे पास में स्क्रीन जो होती है, यहाँ पे जाना है आपने Windows में। ये आप देख सकते हैं कि कई लोगों को मालूम नहीं है कि इसमें pin to start का क्या मतलब होता है। ये देखिए, ये हमारे पास में कई सॉफ्टवेयर हैं। यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है आपने किसी भी बटन पे और ये आपका pin to start आ जाएगा। ये देखिए, ये मैं कर रहा हूँ, ये देखिए pin to start आ गया, यानी कि आपका यहाँ पे इस टाइप से आ गया है एक आइकॉन बनकर, है ना। दूसरा हम लेते हैं, ये आप नीचे आ जाइए, जैसे कि प्रीमियर है और फ़ोटोशॉप है। अब यहाँ पे बहुत से लोगों को दिक्कत होती है, कई लोग कहते हैं कि सर इसमें कैसे सर्च करेंगे, तो यहाँ पे भी आपने क्लिक करना है और यहाँ पे कर देना है pin to start, यानी कि आपका सेकंड सॉफ्टवेयर भी यहाँ पे आ गया है। थर्ड हम करते हैं फायरफॉक्स को pin to start. अब क्या है कि अगर आप इस आइकॉन को, इन सारे आइकॉन को छोटा करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपके पास में आता है रीसाइज का ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन आपके पास में आ जाता है। यहाँ से हम इसको स्मॉल कर देते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि इस टाइप से ये छोटा हो गया फ़ोटोशॉप का आइकॉन। यहाँ से भी आप जाएंगे, री स्मॉल कर देंगे इसको, ये देखिए, और यहाँ से इसको भी स्मॉल कर देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ से ये तीनों के तीनों स्मॉल हो गए हैं। और अगर इसको दोबारा unpin टू फ्रॉम स्टार्ट करना है या मीडियम करना है तो ये देखिए, हम मीडियम पे दोबारा क्लिक करके इसको रिसाइज कर देते हैं, मीडियम कर देते हैं, यानी कि आइकॉन फिर बड़ा हो जाएगा। ये देखिए, ये इस टाइप से हो गया है। सपोज कीजिए आप दूसरा कोई सॉफ्टवेयर यहाँ पे लगाना चाहते हैं, जैसे कि हम अडोब आफ्टर इफेक्ट यहाँ पे लगाना चाहते हैं, इसकी short command बनाना चाहते हैं, तो यहाँ से हम इसको pin to start कर देंगे, है ना। और हमें क्या करना है, मान लीजिए अगर हमें इसको हटाना है यहाँ से, इसको यहाँ से हटाना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, unpin from start, unpin from start करेंगे। ये देखिए, यहाँ से आप बारी बारी अनपिन फ्रॉम स्टार्ट से आप हटा सकते हैं।
और अगर आपको अनइंस्टॉल करना है किसी चीज़ को, ये देखिए यहाँ पे आपके पास अनइंस्टॉल का भी ऑप्शन होता है। यहाँ पे, यहाँ से आप अनइंस्टॉल करेंगे तो सीधा आप यहाँ पे अनइंस्टॉल प्रोग्राम में चले जाएंगे और यहाँ से जाके आप किसी भी सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। दोबारा हम चले जाते हैं यहाँ पे pin to start पे। तो दोस्तों आपको अब अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि pin to start, unpin to start का मतलब क्या होता है। आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई चीज़ों के बारे में जानकारियाँ। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.